जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? सबसे पहले this video is only for information purpose. किसी भी ब्रांड या प्लेटफॉर्म को डिफेम करने का मेरा कोई इरादा नहीं है, बस मैं चाहता हूँ इन्फॉर्मेशन आप तक जाए तो थोड़ा सा आप बच सकते हैं। और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ आप कहाँ से क्या खरीदे, कहाँ से क्या नहीं खरीदे। आज तक फ्लिपकार्ट में ना मतलब लोग जब प्रोडक्ट ऑर्डर करते हैं, मैंने सुना तो था उनके साथ कई बार गड़बड़ हो जाता है। पहली बार खुद के साथ हुआ, इधर उधर सुना था, कई बार जानकार के जानकार के साथ होते हुए सुना था। मैं बताता हूँ क्या फ्रॉड हुआ इस वीडियो में। वैसे मैं तीन चार बातें और भी करूंगा। क्या फ्रॉड हुआ मेरे साथ, क्यों इन फ्रॉड के बारे में जल्दी लोग बात नहीं करते। सबसे पहले बताता हूँ क्या गड़बड़ हुई मेरे साथ, फ्लिपकार्ट ने क्या मतलब फ्रॉड किया। हालांकि ये फ्रॉड जो होते हैं, ये जो सेलर होते हैं, डिलीवरी बॉय जो होते हैं, ये सब लोग करते हैं। लेकिन जाहिर सी बात है गालियां इसमें फ्लिपकार्ट को ही मिलनी चाहिए, क्योंकि जैसे एग्जांपल दो सिंपल सा, मेरा चैनल है, मैं यहाँ पे दिख रहा हूँ, कल को मेरे चैनल पे कोई और वीडियो एडिट करके कुछ भी डालेगा तो जिम्मेदारी किसकी बनती है उसको सही करने की? मेरी बनती है ना, तो मैं ही उसे सही करूंगा ना। तो सेम फ्लिपकार्ट या किसी भी प्लेटफॉर्म के लिए अप्लाई होता है। और अगर आपके मन में आ रहा है हाँ भाई फ्लिपकार्ट के बारे में कह रहे हो, कभी अमेज़न के भी कह लिया करो, तो पहले अमेज़न के बारे में कह देते हैं। ऐसा नहीं कि अमेज़न पे कभी कोई गड़बड़ नहीं होता। मैंने रिसेंट एक वीडियो शेयर किया था ट्विटर पे, मोस्ट ऑफ द टाइम मेरा अमेज़न के साथ एक्सपीरियंस सही रहता है, पर इसका मतलब बिल्कुल नहीं कि अमेज़न कभी गड़बड़ नहीं करता। याद है मैंने ये वाला वीडियो दिया था, इस वीडियो में मैंने काफी सारे स्पीकर ऑर्डर किए थे। तो जब आपको पता होगा मल्टीपल प्रोडक्ट आप ऑर्डर कर देते हो तो कई बार वो एक ही बॉक्स में दो तीन प्रोडक्ट डाल के भेज देते हैं बड़े से डब्बे में। तो ऐसा मेरे साथ हुआ।
मेरे पास टाइम नहीं था, मैं काम में बिजी था, तो मैंने पाँच छः दिन बाद उसको चेक किया। अब उसके अंदर सिर्फ एक स्पीकर है <clears throat> जबकि डिलीवरी में दोनों स्पीकर दिखा रहा है। और अब इस मामले में कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि अमेज़ोन को अगर मैं कॉल करूँगा तो उनको कैसे यकीन आएगा कि हाँ भाई एक ही स्पीकर था, क्या प्रूफ है मेरे पास, मैंने कोई ऐसे कैमरा पे भी अनबॉक्सिंग नहीं की थी। तो हाँ, मैं तो मुझे अब दूसरा ऑर्डर करना पड़ेगा।
तो कोई भी चीज़ जब आता है ना, जैसे मैं नॉर्मल होता आपकी तरह, नॉर्मल होता आपकी तरह नहीं, मतलब जैसे एकदम मान लो मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, तो जब हम कुछ ऑर्डर करते हैं फटाफट कुछ आता है, हम लोग बॉक्स खोलते हैं, एक्साइटमेंट होती है ना भाई क्या ऑर्डर किया क्या मिलेगा। अब मेरे अंदर वो चीज़ नहीं है क्योंकि मेरा ध्यान पूरा काम पे रहता है। वो बॉक्स रख लिया, बॉक्स को जब खोला उसके अंदर निकला ही नहीं दूसरा स्पीकर, साउंड कोर वाला था ही नहीं उसमें। अमेज़न वालों से बात किया, कह रहे दो तीन दिन में मतलब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपका पैसा रिफंड हो जाएगा। हालांकि ना पैसा वापस आया ना ही मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हुई। वापस आते भी फ्लिपकार्ट ने क्या गड़बड़ किया मेरे साथ। ये फ्लिपकार्ट का बॉक्स है, ये प्रोडक्ट आया था और क्योंकि मैंने जब इसको ओपन किया क्या निकला दिखाता हूँ। इस वीडियो से एक और सीख मिलती है, आप लोग जब भी कुछ ऑर्डर करना ना कैमरे पे ही उसे अनबॉक्स किया करो। अब आप सोचोगे मैंने क्यों नहीं अनबॉक्स किया, फिर से कहूंगा दोस्तों आप मेरे को अभी थोड़ी देर के लिए अलग तरीके से सोचिए, क्योंकि मैं सारे प्रोडक्ट काम के लिए मंगाता हूँ। फिर मैं जैसा मैंने कहा इस चीज़ को समझाना शायद मेरे लिए मुश्किल हो रहा है, पता नहीं क्यों। मैं बिल्कुल उस तरीके से नई चीज़ों को देखता जैसे मैं यूट्यूबर नहीं होता, अगर एक नॉर्मल बंदा होता या नॉर्मल कंज्यूमर मतलब कहना ज़्यादा बेटर होगा, तो मैं फटाफट ओपन करता। मेरे स्टूडियो में मल्टीपल प्रोडक्ट आते रहते हैं, कभी ब्रांड से, कभी मतलब मैं खुद ऑर्डर करता हूँ, कभी कहीं से। ये क्या है पता है? अभी आप मेरे ये गले में एक माइक देख रहे हैं, ये मेरी शर्ट के नीचे से होता हुआ इससे कनेक्टेड है, तो ये लेवलियर माइक बोलते हैं इसको। तो यही वाले मैंने दो और ऑर्डर किए थे, बाहर निकालते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये पाँच छः हज़ार रुपये के आसपास का आता है। और सेकंड वाले में क्या निकला है ये देख लो आप। सेकंड वाला जब मैं ओपन करता हूँ, कोई जेनेरिक बेसिक लेवलियर माइक दे दिया। ये ओरिजिनल है, ये फेक है, ये गोल्ड प्लेटेड है, ये सिंपल है, प्लस इसके ऊपर रोड की ब्रांडिंग है, इसके ऊपर कोई ब्रांडिंग नहीं है। अंदर खोल के बदला हुआ है, इसको टेप ऑप चिपका दिया होगा। तो याद रखिएगा, जब भी आपके पास ये फ्लिपकार्ट या किसी भी ऑनलाइन सर्विस से कुछ भी आता हो, फ्लिपकार्ट से तो सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, बॉक्स को वहीं ओपन करवा लीजिए। कुछ प्रोडक्ट ओपन बॉक्स डिलीवरी में आते हैं, कुछ नहीं आते। बाकी देखो, गड़बड़ अगर होना होगा, मैंने आपको दिखाया था कैसे हमने जियो बुक मंगाया था, नहीं जियो बुक नहीं था, प्राइम बुक था एक्चुअली। पहले ऑर्डर ले लिया, ऑर्डर लेने के बाद बाद में ये लोग क्या करते हैं, आउट ऑफ स्टॉक कर देते हैं। और यहाँ पर तो फ्लिपकार्ट की टर्म्स एंड कंडीशन का फायदा उठाता है सेलर, क्योंकि फ्लिपकार्ट की टर्म्स एंड कंडीशन ये कहती है सेलर आपका ऑर्डर कैंसिल कर सकता है, लेकिन जब स्टॉक में होता ही नहीं, ऑर्डर लेते क्यों, ऐसा सिस्टम क्यों बना है। बाकी कई लोगों के साथ ये होता है कि डिलीवरी बॉय लिख देगा ऑर्डर हो चुका है, मतलब वो शो कर देगा आपके एप्लीकेशन में कि डिलीवर्ड है और आपके पास प्रोडक्ट नहीं आएगा। और अब आ रहा है फ्लिपकार्ट के नाम पे बीबीडी सेल, जो कि भाई पूरे साल में इंतजार किया जाता है, जहां पे आईफोन आके बिकेगा, आईफोन थर्टीन सस्ते प्राइस पे, पहले उसका हाइप बनाया जाएगा, कुछ ऑर्डर सही में लिए जाएंगे, कुछ ऑर्डर कैंसिल किए जाएंगे, फिर धीरे धीरे प्राइस बढ़ाया जाएगा। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि जब भी कुछ आए बॉक्स को चेक करिए, कोशिश करिए फ्लिपकार्ट से प्रोडक्ट बाय ना करें अगर मजबूरी ना हो, या वो प्रोडक्ट सिर्फ फ्लिपकार्ट पे मिलता है, कई बार तो हमें खरीदना पड़ता है, मैं भी खरीदता हूँ, आप भी खरीदते हो। तो कोई भी चीज़ अगर अमेजोन वगैरह पे सिमिलर रेट पे मिल रहा है तो आप अमेजोन सेलेक्ट करिए, या फिर ऑफलाइन में जाके पता करिए, अगर वो सिमिलर रेट पे मिल रहा हो तो फिर तो ऑफलाइन से लीजिए सारी चीज़ें। ऑफलाइन बेटर है फ्लिपकार्ट अमेजोन दोनों से, बस वही है भाई ऑनलाइन घर बैठे बैठे आ जाता है, तो वो एक अलग सर्विस है। तीसरा सबसे जरूरी सवाल आपके मन में आएगा, जब फ्लिपकार्ट इतना ज़्यादा गलतियां कर रहा है, क्यों इस पे जो मतलब जिनकी रीच है सोशल मीडिया पे वो बात क्यों नहीं करते? फ्लिपकार्ट से रिलेटेड जो बड़े लेवल पे, चाहे कोई आपका मतलब सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हो, चाहे कोई यूट्यूबर हो, चाहे आ, मतलब आपका कोई सेलिब्रिटी हो, जल्दी बात नहीं करेंगे। अभी अमिताभ बच्चन आ जाएंगे देखना बेचने बीबीडी सेल को।
फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज पे एक सोफा सेट के दाम पर पूरे घर का फर्नीचर जो मिलेगा।
और सोशल मीडिया पे ऑफर वीडियोस आनी शुरू हो जाएंगी। ऑफर वीडियोस अच्छी होती हैं क्योंकि आपको बताती हैं क्या चीज़ सस्ता मिल रहा है, उसमें कोई बुराई नहीं है, तो मेरी बात को आप वहां मत लेके जाइएगा। लेकिन इन सब के बीच में जो ये ट्रांजैक्शन होता है ना बिजनेस का, ये बहुत बड़े अमाउंट में होता है। कोई अपना बिजनेस खराब करना नहीं चाहता इन ब्रांड के साथ। पूरे साल का कोई काम क्यों बंद कर देगा? आपका तो छह हजार रुपया जाएगा ना, काम बंद करने वाले का सोचो कितना जाएगा।
I wish कि एक बार जितने सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है ना, सेलिब्रिटी लोगों को तो कोई नहीं सुधार सकता, लेकिन सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर अगर चाह लें और सबके सब एक बार बात कर लें, या तो फ्लिपकार्ट की दुकान बंद हो जाएगी या फिर फ्लिपकार्ट अपनी सर्विस सुधार लेगा। पर मुझे पता है ये सपना सपना ही रह जाएगा।
जब विराट कोहली एम्पियर प्रमोट कर सकते हैं, महेंद्र सिंह धोनी फायर वोल्ट के मतलब ब्रांड एम्बेसडर बन सकते हैं, अजय देवगन, शाहरुख खान, अक्षय कुमार जुबा केसरी कर सकते हैं। इंडिया की टीम ड्रीम इलेवन पे घूम रही है। देखो, कोई अगर फैन है तो हेट में मत लीजिएगा। मैं भी कई बार कुछ ब्रांड के साथ काम करता हूँ, सबको पैसा कमाना होता है, लेकिन एटलीस्ट एक जिम्मेदारी तो होनी चाहिए। इस मुद्दे में जाएंगे बहुत बड़ा मुद्दा हो जाएगा। बस आप समझदार बनिए। स्पेशली सेल आ रही है, बहुत ही ज्यादा ध्यान से। पता नहीं कितने लोगों के साथ होने वाली है दिक्कत। इस वीडियो को कितने लोग देख लेंगे। कोई भी चीज को कोई बंदा कहां कहां तक पहुंचा सकता है, नहीं पहुंचा सकता ना। लेकिन हाँ, जिन तक जाएगी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।